सीरल ये रिष्टा क्या कहलाता है में कार्तिक नायरा से बहुत जादा नाराज हो जाता है क्योंकि नायरा ने उसे छोड़कर कार्तिक के परिवार को चुना है सीरल ये रिष्टा क्या कहलाता है में नायरा और कार्थी की शादी हो गई है और वो दोनों कार्थी के परिवार में अपना नया जीवन शुरू कर चुके हैं नायरा ने घर में आते ही उसने सभी का दिल जीतना शुरू कर दिया है अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर दिये इस पूरे परिवार में खुद को अर्जिस्ट करने की नायरा एक ऐसे बेग्डाउंड से आई है यहाँ पर बेटियों और बगों को एक समान ही माना जाता है अपने माबाबा के घर में नायरा पूरी अजादी से बड़ी हुई है और उसके विचार बहुत खुले हैं लेकिन यहाँ कार्ति के परिवार में ऐसा कुछ भी नहीं है यहाँ पर इन लोगों के विचार बहुत अलग हैं दादी थोड़ी सी पुराने खयालों की है इसलिए नायरा कोशिश करती है कि वो इस घर में जल्दी से जल्दी अर्जिस्ट हो जाए और दादी का दिल भी जीत ले नायरा यह सब सिर्फ कार्ति के लिए करना चाहती है जो में आप देखेंगी कि कार्तिक अब नायरा के साथ अपने हनिमून की तयारिया करेगा क्योंकि वो नायरा के साथ कुछ कॉलिटी टाइम स्पेंड करना चाहता है लेकिन अब उनके हनिमून को लेकर बहुत बड़ा ड्रामा होने वाला है नायरा कार्तिक को हनिमून पर जाने से मना कर देगी क्योंकि वो पहले घर में सबके साथ अर्जिस्ट होना चाहती है और सबका दिल जीतना चाहती है कार्तिक नायरा की इबास उनकर बहुत जादा अपसेट हो जाएगा और अब देखते हैं कि नारा कार्थी को कैसे मनाती हैं वेले शोर से जुरी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइबर्स